हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं oreo बिस्कुट का टेस्टी सा केक, जो हमने इसमें तीन चीज़ों से ही केक बनाया है। तो मैंने ये चार पैकेट oreo बिस्कुट के लिए हैं, ये दस दस रुपये के चार पैकेट हैं। तो इसको हमने एक प्लेट में डाल लिया है। और एक जो होती है, जो क्रीम, वाइट क्रीम होती है और एक चॉकलेट क्रीम होती है। तो मैंने ये चॉकलेट क्रीम वाले बिस्कुट लिए हैं और इसकी क्रीम को हमने एक बाउल में अलग से हटा के रख ली है और इसके टुकड़े कर लेंगे और इनको हम मिक्सी के जार में डाल के और इसको एकदम फाइन सा पाउडर बना लेंगे। तो अब हम लेंगे एक इस, इस तरह से किनारे वाला बर्तन, उसमें मैंने चारों तरफ से ऑयल लगा लिया है और हम लेंगे एक बटर पेपर। तो इसको हमने इस तरह से सेट कर लिया है और थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा दिया है। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप यहाँ मैदा भी डाल सकते हैं। और ये देखिए, ये हमने बिस्कुट का फाइन सा पाउडर बना लिया है। अब इसमें हमें थोड़ा सा गुनगुना सा दूध इसमें डालना है और इसे मिक्स करना है और हमें ये एक बैटर बना के रखना है स्मूथ सा, कि ना ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए ना ज़्यादा पतला होना चाहिए। तो इस तरह का हमें ये बैटर बना के रखना है। देखिए फ्रेंड्स, तो इससे हमारा जो ये केक है वो बड़ा टेस्टी बनेगा। तो मैंने एक इनो का पैकेट लिया, ये प्लेन इनो है, तो यही इनो ही हमें काम में लेना है। तो ये मैंने एक चम्मच इसके अंदर डाल दी है और इसे मिक्स करेंगे और इसे ज़्यादा देर तक नहीं चलाते रहना है और एक तरफ ही इस तरह से चलाना है। और ये देखिए, ये इनो भी अच्छे से मिक्स हो चुका है इसके अंदर। अब हम लेंगे वो बर्तन जिसमें हमने ऑयल लगा के रखा था, वो इसमें हमने जो बैटर को डाल दिया है और इसको अच्छे से हमने टैप कर लेंगे कि ये अच्छे से सेट हो जाए। अब हम लेंगे तवा, उस पर हमने प्लेट लगा के 10 मिनट के लिए इसको गर्म होने के रख दिया था। और 10 मिनट होने के बाद जो केक वाला बर्तन था वो इसमें रख के और इसको बड़े बर्तन से कवर कर दिया है। और इसे गैस का फ्लेम मीडियम करना है, कम से कम 50-60 मिनट के लिए हमें कवर करके रखना ही है। और ये देखिए फिर हम चेक करते हैं। और इसे जो केक वाला बर्तन है वो सीधे तवे पे नहीं रखना है, बीच में प्लेट डाल के ही रखनी है, तभी हमारा केक अच्छा बनेगा। अब हम चाकू से इसे देखते हैं तो ये चाकू एकदम क्लीन बाहर आया है, मतलब ये केक बनके एकदम तैयार हो गया है। और इसको हम बाहर हटा लेंगे, ठंडा होने के लिए रख देंगे। और ये ठंडा होने के लिए हमने छोड़ दिया है। अब इसके लिए हम बनाएंगे क्रीम। जो जो क्रीम रखी थी वो उसके अंदर हमें थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना सा दूध डालना है, ना ज़्यादा ठंडा ना ज़्यादा गर्म दूध इसमें डालना है। और थोड़ा थोड़ा करके ही इसमें दूध डाल के मिक्स करेंगे और इसे क्रीम बनाएंगे। तो इसमें मैंने थोड़ा सा घी डाला था तो और इसको मिक्स किया था। और ये देखिए, ये हमारा ये क्रीम बनके तैयार हो चुकी है। और ये केक है वो ठंडा हो गया है और चक्कू से किनारे को इस तरह हटा लेंगे। अब हम लेंगे प्लेट और प्लेट पर इस तरह से रखिए और जो बटर पेपर है उनको हम हटा लेंगे। और देखिए कितना जालीदार, कितना अच्छा सुंदर हमारा स्पॉन्जी एकदम केक बनके तैयार हुआ है फ्रेंड।
और ये दबाने से एकदम सॉफ्ट हमारा ये केक बनके तैयार हुआ है। कितनी अच्छी इसमें जाली बैठी है। तो फ्रेंड आप भी घर पे इस तरह से ज़रूर ट्राई करके देखना। और जो ऊपर की जो थोड़ा सा है हमने चाकू से इस तरह से उठा लिया है। इससे क्या है कि हमारा जो केक है वो बहुत सुंदर बनेगा, इसलिए हमने थोड़ा सा ऊपर की तरफ से हटा लिया था। और जो हमने जो क्रीम बनाई थी वो इसके ऊपर इस तरह से लगा देंगे, चारों तरफ से अच्छे से सेट हो जाए। इसको कम से कम आधे घंटे के लिए हम फ्रिज में रख देंगे। और आधे घंटे कंप्लीट होने के बाद हमने एक प्लेट के अंदर इसको रख लिया है। और ये जो डेयरी मिल्क है वो उसको मैंने कद्दूकस करके डेकोरेट के लिए इस तरह से साइड में लगा दी है फ्रेंड्स। तो इससे क्या है, जो हमारा केक है वो टेस्टी भी बना है और देखने भी बहुत सुंदर लगता है। और ये दो मैंने क्यूब ये जो डेयरी मिल्क की है वो इसमें इस तरह से सेट कर दी है। और ये केक इतना टेस्टी बना है कि आज मेरे बेटे का बर्थडे है, मैंने उसके लिए बनाया था, वो ही कट करेगा, मैं कट करके नहीं दिखाऊंगी आपको। लेकिन ये इतना टेस्टी है, मेरे घर वाले तो सब इसके दीवाने हो गए थे कि इतना सुपर टेस्टी केक बना है। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना, चैनल सब्सक्राइब।